हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़िया होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे channel पर। आज मैं आपके लिए फिर से एक बढ़िया सी प्रोडक्ट लेकर आ गया हूं जिसका नाम है TV LED strip light. इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये प्रोडक्ट किस तरीके से काम करता है और इसके बेसिक फीचर्स क्या है। तो जल्दी से जल्दी हमारे channel को Subscribe कर दीजिएगा और Bell बटन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, जैसे कि इसके नाम से ही हमको पता चल जाता है, ये जो एलईडी लाइट है ये टीवी के पीछे लगाने के लिए बनाई गई है। इस लाइट को टीवी के पीछे लगाने से एक बढ़िया सा बैकग्राउंड आपको मिलता है। यह एलईडी लाइट 60 इंच या उससे कम साइज़ का टेलीविज़न के लिए बनाया गया है। तो दोस्तों, जल्दी से अब हम इसके बॉक्स को खोल कर देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आती है। बॉक्स खोलने पर हम देख सकते हैं इसके अंदर एक ब्लैक कलर की केबल आती है जिसे हमको टीवी से कनेक्ट करना होगा। उसके साथ में हमारी एलईडी लाइट की स्ट्रिप होती है और इसकी रिमोट कंट्रोल। जो ब्लैक केबल होती है उसमें एक तरफ यूएसबी पोर्ट होती है जिसे हमें टीवी से कनेक्ट करना होगा और दूसरी तरफ जो एक, एक डिफरेंट तरीके की एक पोर्ट दी गई है, जो पोर्ट आपकी एलईडी लाइट की जो स्ट्रिप्स है उससे कनेक्ट होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं केबल के दूसरे एंड पर जो पोर्ट है वो काफ़ी डिफरेंट है। उस पर दो टर्मिनल्स भी बने होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। मैं आपको आगे चल के बताऊंगा किस तरीके से आपको आपकी जो स्ट्रिप है उसे इसे कनेक्ट करना है। इसके साथ में एक रिमोट कंट्रोल आता है जिसे यूज़ करके आप इसके कलर्स को चेंज कर सकते हैं। 16 डिफरेंट कलर्स इसमें दिए गए हैं। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से, अपने मूड के हिसाब से कलर्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। साथ ही में इसमें ऑटोमेटिक कलर चेंजिंग फीचर्स भी दिया गया है। दोस्तों, इसके साथ में जो एलईडी स्ट्रिप होती है उसकी लेंथ तकरीबन 2 मीटर तक की होती है और इसके अंदर पहले से ही इसकी जो कनेक्टर है वो कनेक्ट की हुई होती है। इसी कनेक्टर को यूज़ करके हम इसे टीवी से कनेक्ट करेंगे। आप देख सकते हैं एलईडी स्ट्रिप के ऊपर एक वाइट कलर का पेपर दिख रहा है। इसे निकालने पर इसका गम आ जाता है, जिस, जिस वजह से हम इसे टीवी से चिपका पाएंगे या स्टिक कर पाएंगे। इस एलईडी स्ट्रिप के ऊपर जो स्टिकर होता है वो बहुत ही पावरफुल होता है। एक बार चिपका देने से वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से आपकी टीवी से चिपक जाता है। दोस्तों, अब हम इसके एलईडी स्ट्रिप को इसकी यूएसबी केबल से कनेक्ट कर देंगे। इसके ऊपर मार्किंग दी हुई है, आपको उस मार्किंग के हिसाब से ही इसे कनेक्ट करना है। दोस्तों, एलईडी स्ट्रिप को यूएसबी केबल से कनेक्ट करते वक्त आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप इसके टर्मिनल्स को बराबर से कनेक्ट करें। इसके ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव पोलैरिटी दी गई होती है। अगर आप बाय मिस्टेक इसे गलत तरीके से कनेक्ट कर देते हैं तो उस कंडीशन में आपका प्रोडक्ट शॉर्ट सर्किट हो सकता है या डैमेज हो सकता है।
तो दोस्तों अब हम इस प्रोडक्ट का फटाफट से डेमो ले लेते हैं। दोस्तों मेरे टीवी में कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से मैं टीवी पर लगाकर इसे नहीं दिखा पाऊँगा, पर मैं आपको मेरे लैपटॉप से कनेक्ट करके इसकी फ़ीचर्स को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं अपनी लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो हमने अपने प्रोडक्ट के बॉक्स को पहले ही खोल लिया था और चीज़ों को देख लिया था। दोस्तों हमने इसके रिमोट कंट्रोल को रेडी कर लिया है और एलईडी स्ट्रिप को भी हमने यूएसबी केबल से कनेक्ट कर लिया है। अब हम इसकी यूएसबी केबल को हमारे लैपटॉप से कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यूएसबी केबल को लैपटॉप से कनेक्ट होते ही एलईडी ग्लो करना शुरू कर देती है। इस वक्त एलईडी ऑटोमेटिक लाइट चेंज कर रही है, इसका मतलब ये ऑटोमेटिक कलर चेंज मोड में है। तो दोस्तों अब हम अपने ही चैनल की एक वीडियो को लैपटॉप में ओपन कर लेंगे और देखेंगे इसका जो बैकग्राउंड है वो किस तरीके से वीडियो पे सूट करता है। दोस्तों इसका कलर चेंज करने के लिए आपको यहाँ पर रिमोट की ज़रूरत पड़ेगी। बिना रिमोट के आप इसके कलर को चेंज नहीं कर सकते। तो मेरा ये सजेशन आपको रहेगा कि आप इसके रिमोट को संभाल कर रखें। इसके रिमोट के अंदर इसके सारे 16 कलर के लिए डिफरेंट डिफरेंट बटन्स दी गई हैं और कलर चेंज के लिए भी डिफरेंट बटन्स दी गई हैं। आप देख सकते हैं अंधेरे में इसकी रिप्रोडक्शन किस तरीके की है। मैं डिफरेंट कलर्स चेंज करके आपको यहाँ दिखा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया ब्राइटनेस ये दे रहा है। आप इमेजिन कर सकते हैं अगर यही लाइट हमारे लैपटॉप स्क्रीन के बैक साइड में लगी होती तो और बढ़िया रिप्रोडक्शन ये देती थी। अब मैंने इसका automatic colour changing mode select कर दिया है। अब देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक कलर चेंज कर रहा है। अब देख सकते हैं कितना स्पीड में इसका कलर चेंज हो रहा है। पहले जो हम मोड देख रहे थे वो उसका फ्लैशिंग मोड था। अब मैं आपको ये दूसरा ऑटोमेटिक कलर चेंजिंग मोड दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कितना स्मूथ इसका कलर चेंज हो रहा है। तो आप अपने मूड के हिसाब से आपने जो मूवी देख रहे हैं या आप जो वीडियोस देख रहे हैं उस पर क्या आपको अच्छा लगता है, आप उस हिसाब से इसके कलर चेंजिंग मोड्स को या आप चाहिए तो आप फिक्स कलर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये प्रोडक्ट मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। जैसे ही मेरा टीवी वापस आ जाता है मैं इसे अपनी टीवी पर स्टिक करने वाला हूँ। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा वीडियो पूरा होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करिएगा। अगर आपको किसी तरह के डाउट्स हो या क्वेरीज हो या क्वेश्चंस हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको आंसर करने की। अगर आप इस प्रोडक्ट को ख़रीदना चाहते हैं तो मैं इसकी परचेज़ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब बटन दबा दीजिएगा। मैं इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाते रहूँगा। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में और एक बढ़िया सी प्रोडक्ट के साथ। Good luck and thanks for watching.